tanah lot मंदिर का निर्माण पंद्रहवीं में कराया गया। यह मंदिर अपनी खूबसूरती के कारण श्रद्धालुओं और पर्यटकों के बीच मुख्य आकर्षण का केंद्र है और बड़ी संख्या में देशी विदेशी पर्यटक इसकी स्थापत्य कला को देखने आते हैं। अयोध्या में बहुप्रतीक्षित राम मंदिर निर्माण को लेकर भूमि पूजन की तैयारी जोरों से चल रही है और इसके लिए राम नगरी को भव्य तरीके से सजाया जा रहा है। इस भूमि पूजन को लेकर दुनिया भर में बसे हिंदू श्रद्धालुओं में खासा उत्साह दिख रहा है। ऐसे में हम आपको उस मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जो भारत से काफ़ी दूर है और वहां स्थित एक ऐतिहासिक मंदिर जब जर्जर होने लगा तो जापान ने उसके जीर्णोद्धार में आर्थिक और शारीरिक रूप से मदद भी की। हम बात कर रहे हैं भारत से दूर इंडोनेशिया के एक ऐसे मंदिर की जिसकी प्राकृतिक खूबसूरती देखते ही बनती है और यह विशाल चट्टान पर बना हुआ खूबसूरत सा मंदिर है। इंडोनेशिया के बाली द्वीप में बना tanah lot मंदिर भी दुनिया के बेहद चर्चित और ऐतिहासिक मंदिरों में से एक है। tanah lot का बाली भाषा में अर्थ समुद्री भूमि, समुद्र में भूमि या लैंडसीक होता है। दक्षिण पश्चिम तट पर एक बड़े चट्टान पर बना यह मंदिर बाली द्वीप के हिंदुओं की आस्था का बड़ा केंद्र है और यह मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। यह मंदिर बाली में एक विशाल समुद्री चट्टान पर बना हुआ है। माना जाता है कि इस मंदिर का निर्माण पंद्रहवीं में कराया गया। यह मंदिर अपनी खूबसूरती के कारण इंडोनेशिया के मुख्य आकर्षणों में से एक माना जाता है और बड़ी संख्या में देशी विदेशी पर्यटक इसकी स्थापत्य कला को देखने आते हैं। 1980 में मंदिर की चट्टान उखड़ने लगी था, जिससे मंदिर के आसपास और अंदर का हिस्सा खतरनाक होने लगा और ऐसा लगने लगा कि समुद्र के वेग इसको नष्ट कर देंगे। ऐसे में जापान सरकार ने मंदिर के जीर्णोद्धार के लिए मदद का फैसला लिया और मदद को आगे आई। जापानी सरकार ने तब बाली के आसपास के ऐतिहासिक मंदिर और अन्य महत्वपूर्ण स्थानों के संरक्षण के लिए इंडोनेशियाई सरकार को करीब 130 मिलियन डॉलर का ऋण दिया। आर्थिक मदद से tanah lot मंदिर की स्थिति सुधरने लगी और मंदिर के पास की चट्टानों के एक तिहाई से भी ज़्यादा हिस्से को कृत्रिम तरीके से तैयार किया गया। कृत्रिम चट्टान से इसे ढककर एक नया रूप दिया गया। खास बात ये रही कि जापान सरकार ने न सिर्फ इसके जीर्णोद्धार के लिए आर्थिक रूप से मदद की बल्कि पहाड़ियों के पुनरुद्धार और टिकाऊ बनाए रखने के लिए खुद अपनी निगरानी में काम को पूरा भी करवाया। तब बना मंदिर। ऐसा माना जाता है tanah lot का निर्माण पंद्रहवीं शताब्दी में एक पुजारी डांग हयांग निरर्थ ने करवाया था। tanah lot dot I D के अनुसार दक्षिणी तट के किनारे घूमने के दौरान डांग हयांग इस चट्टान के पास पहुंचे और इस जगह की खूबसूरती ने उनका मन मोह लिया और उन्होंने यहीं पर रहने का फैसला लिया।
डांग हयांग हिंदू धर्म के प्रसार के लिए अपनी धर्म यात्रा के लिए जाने जाते हैं और वहां पर इन्हें काफ़ी सम्मान दिया जाता है। इस दौरान कुछ मछुआरों ने उन्हें देखा और सम्मान स्वरूप कुछ गिफ्ट उन्हें किए। निरर्थ ने इसी चट्टान पर रात गुजारी। उन्हें लगा कि बाली समुद्र के देवताओं की पूजा करने के लिए यह एक पवित्र स्थान है। बाद में उन्होंने मछुआरों से बात की और इस स्थान पर मंदिर के निर्माण का अनुरोध किया। विषैले सर्प करते हैं रक्षा। मंदिर के मुख्य देवता देवा बरुना या भटारा सेगरा हैं, जो समुद्र देवता या समुद्री शक्ति हैं और अब यहाँ निरर्थ की भी पूजा होने लगी है। tanah lot मंदिर में बाली के पौराणिक कथाओं की महत्ता दिखती है। यह मंदिर बाली के समुद्री तट पर बने सात समुद्र मंदिरों में से एक है और हिंदू धर्म से काफ़ी प्रभावित है। ऐसी मान्यता है कि बुरी आत्माओं और घुसपैठियों से इस मंदिर की सुरक्षा इस चट्टान के नीचे रहने वाले विषैले सर्प करते हैं। एक विशालकाय सांप द्वारा मंदिर की रक्षा की जाती है।